चाट है, वो बहुत चटपटी होती है, इसीलिए तो इसे चाट कहते हैं। बहुत सारे लोग मानते हैं कि चाट अनहेल्दी होती है, क्योंकि इसमें खूब सारे मसाले और चटनियाँ डलती हैं। परंतु फिर भी कुछ भी कहिए, चाट का नाम सुनते सबके मुंह में ही पानी आ जाता है। हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का HOME MEAL OP पर। और आज हम अपनी किचन में बनाएंगे एक ऐसी चाट जो हेल्दी भी है, न्यूट्रिशियस भी है, प्रोटीन और विटामिन से भरपूर भी है। आज हम अपनी किचन में बनाएंगे एक ऐसी चाट जो हमने बचपन से लेकर आज तक अनेकों बार खाई है, कभी स्ट्रीट में खड़े होकर, कभी मम्मी के हाथ से बनी किचन में खड़े होकर। आज हम अपनी किचन में बनाएंगे दाल मोठ, यानी कि मोठ चाट, या फिर कहें मटकी चाट, जो कि बनाएंगे स्ट्रीट स्टाइल में, परंतु अपनी किचन के अंदर। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इसे बनाना। मोठ की चाट है वो स्प्राउट किए हुए मोठ से बनाई जाती है। तो ये देखिए, हमने स्प्राउटेड मोठ लिए हैं जिन्हें हमने घर पर ही अंकुरित किया है। तो चाट बनाने के लिए सबसे पहले इसे बॉईल करेंगे। बॉईल करने के लिए स्प्राउट निकले हुए मोठ दाल को डालेंगे कुकर के अंदर। इसमें डालेंगे आधा कप पानी, थोड़ा सा नमक, कलर के लिए थोड़ा सा हल्दी पाउडर मिक्स कर देंगे और ढक्कन लगाकर दो विसल लगवा लेंगे। मोठ को बॉईल करके हमने बाउल में निकाल लिया है और ये देखिए ये हल्के सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसके अंदर डालेंगे कटा हुआ खीरा, बारीक कटे हुए प्याज, बारीक कटा हुआ टमाटर, कुछ ड्राई मसाले, कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, भुना हुआ जीरा पाउडर, काला नमक, चाट मसाला, नींबू का रस यानी कि लेमन जूस, और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे इमली की खट्टी मीठी चटनी और इसे भी इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे। और लीजिए, तैयार है बढ़िया सी मटकी चाट। आप भी इस मज़ेदार और न्यूट्रिशियस चाट को बनाइए, खाइए और मज़ा लीजिए। और यदि रेसिपी पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर दें। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। Thank you.